नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि नाइट्रो फ्यूरें टोइन टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है नाइट्रो फ्यूरें टोइन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और नाइट्रो फ्यूरें ट सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में नाइट्रो फ्यूरेंटोइन टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है नाइट्रो फ्यूरेंटोइन टैबलेट एक एंटी बायोतिक दवा है जिसका उप्योग मुखे रूप से पेशाप में इन्फेक्शन होने प पर हो सकते हैं और यदि पेशाप का इन्फेक्शन किन्नी तक पहुच जाता है तो कमर में दर्द, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और दुखार होना आदी लक्षन भी हो सकते हैं नाइट्रो फ्यूरेंटोइन टैबलेट पेशाप में इन्फेक्शन पैदा करने वा तो खृपिया वीडियो को लाइक करना नह भूलें अब हम दिसकस करेंगे की नाईट्रो फ्यूरेंटोइन टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंदेध होता है। लेकिन पेशाब में infection की गंभीरता ज्यादा होने पर Dr. Nitrofuren Toin 100MG Tablet को भी दिन में 4 बार लेने की सलाह दे सकते है। डॉक्टर नाइट्रो फ्यूरेन टोइन सस्टेंड रिलीज 100 mg टेबलेट को दिन में केवल दो ही बार लेने की सलाह देते हैं. क्योंकि सस्टेंड रिलीज दवाईयां पेट के अंदर धीरे धीरे घुलती हैं और सस्टेंड रिलीज दवाओं का असर लंबे समय तक रहता हैं. नाइट्रो फ्यूरेन टोइन टेबलेट को डॉक्टर साथ दिन तक लगातार लेने की सलाह देते हैं. नाइट्रो फ्यूरेन टोइन टेबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको नाइट्रो फ्यूरेन टोइन टेबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना नाइट्रो फ्यूरेन टोइन टेबलेट को नहीं लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की नाइट्रो फ्यूरें टोइन टेबलेट की वजह से क्या side effects हो सकते हैं? वैसे तो ज्यादातर व्यत्तियों में नाइट्रो फ्यूरें टोइन टेबलेट की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ परसंथ व्यक्तियों में नाइट्रो फ्यूरिन टोइन टैबलेट की वजह से कुछ सामानने साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं. जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, दस्त सिर्दर्ध होना, धूप कम लगना, पेट में दर्ध, चक्कर आना और थवचा पर रैशिस आदी साइड इफेक्ट्स नाइट्रो फ्यूरिन टोइन टैबलेट की वजह से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की नाइट्रो फ्यूरिन टोइन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. और किन कंडिशन्स में नाइट्रो फ्यूरिन टोइन टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है. लिवर और किड्नी की कोई गंभीर बीमारी हो प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्तर जरुरत पढ़ने पर, नाइट्रोफ्यूरिण ट्याबलेट को लेना रेका मिदे नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना नाइट्रोफ्यूरिं ट्याबलेट को नहीं लेना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं नाइट्रो फ्यूरिन टैबलेट को ले सकती है या नहीं pregnant महिलाओं को डॉक्तर जरुरत पढ़ने पर नाइट्रो फ्यूरिन टैबलेट को लेने की सलाह दे सकते है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए नाइट्रो फियूरिन टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं हैं, क्योंकि नाइट्रो फियूरिन टैबलेट मा के दूद के जरिए बच्चे तक पहुँच सकती हैं, और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स प स्तनपान करा रही महिलाओं को नाइट्रो फियूरिन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका ना कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.